कर विश्राम करें कि कोई है जो सदे उसका ठ्यान रखता है कि अदिक्षिकादे फिर्षा और फिर्षा पत्य और उसकी शर्था से प्रसंद नहोंता उसके राते उसे दर्शन अवश्य दिखते कि तो गब किस रूप में और किस परस्थिती में इसका पूर्व ग्यान होना वाक्त के लिए संभब नहीं होता जब जब भक्त भगवान का ध्यान करता है तब तब भगवान भक्त का ध्यान रखते कि तो जब भक्त भगवान का ध्यान नहीं करता है तब भी भगवान भक्त का ध्यान रखते है इसलिए तुम्हारा ये कथन उचे थेनंदे मैं व्यस्त हूं और मैं चिरन तनकाल से लेके चिरकाल तक ध्यस्त रहूँगा प्रत्यक शब प्रत्यक भक्त का ध्यान रखते हैं जिसके कारण स्वार्थ, फिनाश, कुरूर्था, अशान्ति और भए में वृध्धी हो वो अज्ञान है किन्तु जो व्यक्ति को उदार, निर्भीक, सैन्शीद और विनम्र बनाएं वही ज्ञान है अज्ञान की शक्तियां तु रुपियोग करने ही तु प्रेरित करती है किन्तु जो अपनी शक्ति हो और अपने सामर्थि के भते, अपने उत्तरदाइत पुख को समझाए जुना के वल अपने अपितु अपने से पहले, संसार के उद्दार है तु प्रोच्साहित कर, वो ग्यान है ग्यान का मूल उत्देश ही परोपकार है स्रीजन्य दूसरों की भावनाओं को समझना, उनका आदर करना यही ग्यान, क्योंकि ग्यान हमें ना के वल अपने अपितु दूसरों की दुख और सुख के प्रती भी समवधनशील बनाता किन्तो जो दूसरों की भावनाओं का अनादर गए उसे ग्यान की श्रेनी में कैसे रखा जा सकता अज्यान के कारण व्यक्ति सांसारिक्ता में बंदता जाता मुमाया में उलजता जाता अज्यान परमसत्य से दूर ले जाने का बाथ्यमा किन्तो ज्यान ज्यान व्यक्ति को परमसत्य की और ले जाता ग्यान मुक्ती दायक में मुक्ष का मार्ग और इस मुक्ती दायक ग्यान का सरवोची रूप है आत्म ग्यान और यही ग्यान की पूर्णता भी है कि अपने को समर्पित करते हैं छोड़ते अंकार को तो भ्रम की इच्छा ही पूर्ण होती है और अभी भी वही फलत हो रहे है ऐसा नहीं है कि हम उससे भिन फलत करा लेंगे लेकिन व्यक्ती भिन फलत कराने में लड़ेंगे तूटेंगे नश्टू कुछ भी सुनने और समझने के लिए मन का मौन रहना आवश्चक है किन्तु मन मौन रहना नहीं जाता है वो तो निरंदर कुछ ना कुछ कहता रहता है प्रतिपत शब्दों का आक्रवन चलता रहता है मन पर और यही आक्रवन है जिसके कारण व्यक्ति कभी भी शब्दों के परे नहीं जा पाता जाहां जीवन की सत्यता का बोट उसकी प्रतिक्षा कर रहा होता है कि कभी भी किसी व्यक्ति का पिवेक उसके संस्कार निर्फीकता है प्रतिदीन का संध्यकाल पूजन आपके समक्ष क्यों नहीं होता है होता है कि पूजित का साक्षात सामने होना कि मन को भटकने नहीं देता कि तुझो सच्चे बगता है कि अगवान तो उनके मन में उनके हिर्दे में दिवास करें जिनके हिर्दे में श्रद्दा है उनके लिए पूजा करने है तो अपने अराध्य का साक्षात सामने होना निवाद नहीं वो तो अपने मन के नेत्रों से प्रतिपल उनके दर्शन पा रहे हैं उनकी प्रतेक अनुखूती में भगवान है सुखांत्रिक होता है संतो शांत्रिक होता है उन्हें वारी तत्म से रेखांके तोर परिभाश्यत नहीं किया जा सकता आकार से नहीं पाया जा सकता आकार के आधार पर के वला हंकार ही उत्पन होता है क्योंकि आकार